कैसे हैं आप सब तो आज की वीडियो में हम डिसकस करेंगे एक ट्रैजी कॉमेडी प्ले को जिसका नाम है फिलास्टर जिसे लिखा था फ्रांसिस बोमन और जॉन फ्लेचर ने बोमन और फ्लेचर दोनों ही इंग्लिश ड्रामाटिस्ट थे और उन दोनों ने बहुत सारे वर्क्स कॉलाबोरेट करके लिखे थे और ये जो आज हम पढ़ने वाले हैं ये भी उन दोनों का वान आफ दी मोस्ट फेमस कॉलाबोरेटेड वर्क है फिलास्टर को पब्लिश किया गया था 1620 में और जैसे कि यह एक ट्रैजी कॉमेडी प्ले था और इसकी सक्सेस के बाद ट्रैजी कॉमेडी ड्रामाज का ट्रेंट काफे बढ़ गया था तो अब हम इसकी समरी को पढ़ना स्टार्ट करती हैं तो इसकी स्टोरी स्टार्ट होती है सीजीली नाम की एक किंगडम सी यह है एक फिक्शनल किंगडम है इसके किंग की थोड़े टाइम पहले डेथ हो चुकी है और फिर किंग ओफ केलिब्रिया ने इस किंगडम को अक्यूपाई कर लिया है मिन्स हथिया लिया है इस पे तो लोग रिवोल्ट कर सकते हैं इसलिए किंग ओफ केलेब्रिया उसे जिंदा रखने का फैसला करता है लेकिन फिर वो अपनी डाटर अरतुसा की मेरेज स्पीन के प्रिंस फेरमेंड से करवाने का डिसीजन लेता है और फैरमेंड और अरतुसा की शादी हो जाए और फैरमेंड उसका सानिन लौ बन जाए तो फिर इस किंगडम को रूल वो करेगा और फिर ऐसे फिलास्टर को थ्रोन पे बैठने का मौका ही नहीं मिलेगा लेकिन फैरमेंड तो एक क्रीपी और लेचरिस परसन है और उसकी बहुत सारी विमेंड के साथ अफैर भी है तो एरतुसा उससे शादी नहीं करना चाती वो फिलास्टर से प्यार करती है और जब फिलास्टर को पता लगता है कि केंग इन दोनों की मैरिज करवाना चाती है तो वो भी इस रिष्टे को अपोज करता है क्योंकि वो भी एरतुसा से प्यार करता है तो अब फिलास्टर अपने एक सर्वेंट बेलेरियो को मीडियेटर बनाता है वो इन दोनों के मैसेजिज एक दूसरी को डिलीवर करेगा तो बेलेरियो के थ्रू इन दोनों की बात हो तो फैरमेंड इस चीजसे बहुत humiliated feel करता है और अरेटूसा से बदला लेने केलिए वो सबको यह पता देता है कि उसका अफिर उसके servant बेलीारियो के साथ चल रहा है बेलियूर और अरेटूसा के ऐफिर की बात फिलास्टर को सच लगती है और वो पूरी तरह से टूट जाता है एरेतुसा को भी बहुत हट होता है लेकिन सबसे बुरा उसे इस बात का लगता है कि फिलास्टर ने उस पर यगीन ना करते हो एक र्यूमर पर यकीन कर लिया उसने बहुत एजली इस बात पर बलीव कर लिया कि अरितुसा और बेलेरियो का अफेर है इस बात से दुखी अरितुसा अपनी लाइफ को खतम करना चाहती है वह वो एक जंगल में चली जाती है और सुसाइट करने ही वाली होती है कि वहाँ पर फिलास्टर आ जाता है वो बहुत रोते हुए फिलास्टर से कहती है कि उस पर युकीन ना करके उसने बहुत गलत किया है अब वो जीना नहीं चाहती तो फिलास्टर ही उसे मारते इस तरफ फिलास्टर भी बहुत दुखी था लेकिन उसे इस बात का गुसा ज्यादा था कि एरेतुसा ने उसे धोखा दिया है बिट्रे किया है और वो खुद भी जीना नहीं चाहता था तो वो अपनी तलवार से पहले एरेतुसा पे अटैक करता है फिर वो खुद को भी स्टैब करने ही वाला होता है कि एक परसन उसे देख लेता है फिर वो वहाँ आता है और उसके हाद से तलवार वगएरा च्छीनता है उसे बचाने की कोशिश करता है ऐसे वो दोनों वहाँ पर लड़ पड़ते हैं और दोनों ही इंजड भी हो जाती है फिलस्टर फिर कैसे भी करके वहाँ से भाग जाता है और फिर वहाँ के लोग एरतुसा को कोट में ले आती है अब फिलस्टर पे चार्जिज लगे हैं अटेम्ट टू मॉर्डर एरतुसा और उसे सदा होने वाली होती है लेकिन तब बेलेरियो वहाँ पर आ जाता है और फिलास्टर को बचाने के लिए और सबसी यह कहता है कि एरतुसा पर अटेक फिलास्टर ने नहीं मैंने किया है तो अब कही न कही फिलास्टर को भी यह लगने लग जाता है कि एरतुसा तो इनोसेंट है उसे बस बद्दाम करने के लिए ये सब चीज़े बोली गई थी और फिर वो अपनी गलती माल लेता है सरंडर कर देता है फिर किंग फिलास्टर को अपनी बेटी एरतुसा को ही सौप देती है कि तू जो भी करना चाहती इसके साथ कर सकती है ये तेरा गुनेगार है लेकिन एरतुसा को फिलास्टर पे प्यार आ जाता है और वो उसे टाइम उसे शादी कर लेती है तू अब उन दोनों को डेथ सेंटेंस दे दी जाती है क्योंकि अब एरतुसा फिलास्टर की वाइफ है लेकिन जैसे जैसे कि हमें पता है कि लोग फिलास्टर को लेके बहुत लोयल है उसके बहुत respect करते हैं और फिलास्टर को मिली death sentence को देखते हुए वो लोग फैरमेंट को arrest कर लेते हैं और उसे बंदी बना लेते हैं तो अब वो लोग Revolts पे उतराते हैं कि हमें फिलास्टर जिन्दा चाहिए हमारे साथ चाहिए और फिलास्टर को कुछ नहीं होना चाहिए वरना वो फिलास्टर को मार डालेंगे लेकिन फिलास्टर की रिक्वेस्ट से वो सब शांत हो जाते हैं और फैरामन को भी छोड़ देते हैं फैरामन को वापस उसके घर स्पेन भेज दिया जाता है और एंड में सब के सामने एक ट्विस्ट आता है कि बेलेरियो एक लड़का नहीं एक लड़की है वो एक नोबल मैन की डॉटर है जिसका रियल नेम है यूफरिजा और वो सब को बताती है कि उसने एक मैन का रूप इसले लिये हुआ था क्योंकि वो भी फैलास्टर को पसंद करती थी और उसके साथ रहना चाती थी उसकी नजदीक रहना चाती थी इसलिए वो उसकी सर्वेंट बैलेरियो बनके उसके साथ रह रही थी तो अब बैलेरियो और एरेतुसा की अफेर्स की जो रियूमर्स थी वो भी क्लियर हो जाती है कि वो सब जोट था बैलेरियो तो एक लड़की निकली और एरेतुसा की इनोसेंस प्रूव हो जाती है फिलास्टर उससे फिर से प्यार करने लग जाता है और उसे अपनी गलती का हैसास होता है यूफरेजा की लोयल्टी देखते हुए उसे लेडी इन वेटिंग की पुजीशन दी जाती है अब एरेतुसा की फादर मीन्स किंग ओफ कैलिबरिया भी फिलास्टर का बहुत बहुत शुक्रियादा करते हैं कि उसने लोगों की रिवोल्ट को शांस किया और फेरमन्ट को स्पीन वापस भीज़ दिया तो वो भी इस बात को समझ जाती है कि थ्रोन का राइट फुल एर फिलास्टर ही है और वो ही इस किंगडम को अच्छे से चला सकता है क्यूंकि वो लोगों में भी बहुत पॉपुलर है इसलिए सब लोग उसकी बात मानते हैं तो इन्दी एंड फिलास्टर को सिंगासन दे दिया जाता है और वो सीजिली का न्यू किंग बन जाता है और ऐसे इस प्ले की हैपी एंडिंग हो जाती है तो फ्रेंड्स अगर आपको इसकी स्टोरी इंट्रस्टिंग लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते न because I really need your support तो अब हम मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक केर गाईज बाई